हेलो दोस्तों कैसे हैं आप लोग आई होप आप लोग बहुत अच्छोंगे इस वीडियो में मैं आप लोगों से बस एक छोटी सी सूचना इन्फॉर्मेशन सेर करने जा रहा हूँ दोस्तों जितने भी गौर्मेंट इंपलाई होते हैं उनका NPS एकाउंट NHDL के पास ओपन होता है NHDL क्या है यह हमारी Central Record Keeping Agency है जैसे हमारा बैंक में एकाउंट ओपन होता है वैसे NHDL के पास हमारा एकाउंट ओपन होता है और खास बात हमारे एकाउंट के रख रखाओ का जो जिम्मा होता है वो NHDL के पास होता है प्राइबेट आर्गे जो संस्थाओं में काम करते हैं या कोई खुद जाए किसी POP के मादरम से ओपन करवाए या आप डारिक वेफसाइट से करते हैं तो आपके पास आफसन होता है कि आप कैम्स या के फिंटेक कैम्स अभी नई रेइस्टर्ड हुए के फिंटेक संस्थाओं उसमें वहाँ पर भी आप ओपन करवा सकते हैं ये सारी सियारे के रुप में पंजिकरित हैं THL भी है हमा नइश्टियल से क्यों पॅचित हैं THL से हमें हमारा एनुवल स्टेट्मेंट मन्तली स्टेटमेंट प्राप्थ होता रहता है जो भी हमारे NPS एकाउन्ट में ट्रांजेक्शन होते रहते हैं जो current portfolio हमारा current में जो value होती हैं प्रोटीन हो चुका है अब आपको जो भी इंफॉर्मेशन मिलेंगी वह नाम से नाम से नाम से मिल सकती हैं तो उसने अपनी वेपसाइट पर इंफॉर्मेशन दी है चलि हम पहले उस मैसेज को भी देख लेते हैं तो यहाँ पर इनोंने कहा है NHDL e-governance infrastructure limited is now protein e-govern technology is limited NPS related SMS notification alerts will have SMS sender ID as PTN NPS and NPS CRA तो आपको जो भी यहाँ से मैसेज मिलेंगे से पहले NPS CRA से मिलते थे अब वो हमें मिलेंगे PTN NPS और साथ साथ NPS CRA से तो हमें दोनों अगर कोई भी ऐसे SMS या email मिल रहे हैं तो हम समझ सकते हैं कि वो हमारे CRA के मादम से मिल रहे हैं अब इनका जो तर्क है कि संसा का नाम बदला है बहुत ज़्यादा मैंने इसके information कलेक्ट करने कोशिश भी नहीं की इन्होंने लिखा है कि change is growth परिवर्तन से ही विकास और बृत्धी है तो अब NSTLE e-governments limited जो हो चुका है वो हो चुका है protein change is growth कोई बात ने दोस्तो हमें तो बस अपडेट रहना है ऐसी information knowledge के साथ इसलिए चैनल को subscribe जरू कर लिजेगा आपका दोस्त को जैन सिंग फ्री मिलेंगे नेस वीडियो में ऐसी information knowledge अपडेट के साथ तब तक कली जैन